Hello students, welcome to KotaMentors। JEE main 2025 sir पर आ गया है और आप लोगों के दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा कि Chemistry में कौन कौन से ऐसे चैप्टर जिन पे मुझे सबसे ज्यादा फोकस करना चाहिए। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं चैप्टर एनालिसिस, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि JEE main 2025 के लिए आपको कौन कौन से चैप्टर्स पर ज्यादा फोकस करना चाहिए। और इसके लिए हमने करी है डिटेल रिसर्च, पिछले तीन साल के क्वेश्चंस को हमने उठाया है और उन क्वेश्चंस का एनालिसिस किया कि किस किस चैप्टर से लगातार क्वेश्चंस पूछे गए हैं और उन्हीं चैप्टर्स को हम लोग यहाँ पर इंक्लूड करने वाले हैं। तो आपके सामने है टेबल कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से देखो 2024 में ये हमने सारी शिफ्ट के सारे पेपर्स के Chemistry के क्वेश्चंस को एनालाइज कर उसके बाद हम लोगों ने टेबल बनाई है। तो 2024 में 41 क्वेश्चन आए थे, 2023 में 50 क्वेश्चंस थे और यहाँ पर 30 क्वेश्चंस थे। यानी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड आपकी हिट लिस्ट में होना चाहिए। इसी के साथ साथ अभी inorganic की बात चल रही है तो हम केमिकल बॉन्डिंग की बात करते हैं। तो मैं काम करते हैं, हमारे डेटा को सेग्रीगेट करते हैं इनटू थ्री पार्ट्स, एक आईओसी, एक पीसी और एक ओसी। और सबसे ज्यादा जिन चैप्टर से क्वेश्चंस पूछे गए हैं आईओसी में, ये आप सभी को पता है कि दो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं जिनको आपको कवर अप करना चाहिए, केमिकल बॉन्डिंग और दूसरा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, क्योंकि इनसे सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, जाते रहे हैं और जाते जाएंगे। अगर आपको इन चैप्टर्स में कहीं पर भी प्रॉब्लम आ रही हो तो हमारे चैनल के ऊपर हमारी एक सीरीज चल रही है फाइनल थर्टी, वहां पर हम इन सारे चैप्टर्स को कवर करने वाले हैं। एक बार आप यहां से कवर कर लेना, आप इनके क्वेश्चंस को गलत करके नहीं आओगे। चलिए आगे चलते हैं, एनालाइज करते हैं। सेकंड आप देखिए केमिकल बॉन्डिंग 48, 32, 29, तो अगेन केमिकल बॉन्डिंग हमने ऐड कर लिया है। तीसरा inorganic Chemistry के अंदर आप देखो तो डी ब्लॉक ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है as compare to P block, और अभी पी ब्लॉक का वेटेज भी क्या हो चुका है, कम हो चुका है। तो जो तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है वो आपके पास है डी ब्लॉक। और चौथा जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है वो है पीरियोडिक टेबल। पीरियोडिक टेबल से क्वेश्चंस आते आते हैं। तो inorganic Chemistry के टॉप चार चैप्टर्स हैं। वैसे तो आपके syllabus में inorganic में टोटल पांच ही चैप्टर्स हैं, लेकिन एटलीस्ट आपको Chemistry में अगर आपको स्कोर करना है, आईओसी को स्कोर करना सबसे आसान काम होता है। ये चार चैप्टर्स अगर आप तमीज से कर लो तो आप आराम से आईओसी में 90%, 95% मार्क्स लेकर आ सकते हो। अब आप लोग पी ब्लॉक भी ऐड कर दो, वो आपकी इच्छा है, पर मेरे लिए टॉप प्रायोरिटी चैप्टर्स में से ये चैप्टर्स आपके पास होंगे। पी ब्लॉक से भी क्वेश्चन आते हैं, बट रिलेटिवली फ्रीक्वेंसी ये पहले का है, इस टाइम तक पी ब्लॉक हटा नहीं था, तब पी ब्लॉक ज्यादा इंपॉर्टेंट हुआ करता था। अब पी ब्लॉक में बहुत कम syllabus हो गया है, तो आप वैसे उसको आराम से कवर अप कर सकते हो, है ना। ये ग्रुप 15, 16, 17, 18 लिखा है क्योंकि 13 वाले ग्रुप का यहां पर होगा। तो ओवरऑल आप मिलाओ तो 13 से लेकर 13 प्लस 11 टोटल आपके पास 24 क्वेश्चंस यहाँ पर 2024 में आए थे। तो ऑब्वियसली पी ब्लॉक भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन हाँ, हम ओवरऑल Chemistry की बात करें और आसानी से आप स्कोर करना चाहते हो तो आप ये पांच चैप्टर्स पे जरूर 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 फोकस करें। यहाँ आपकी आईओसी पूरी कंप्लीट हो जाएगी और आप मैक्सिमम स्कोर यहाँ पर ला सकते हो। और अगर आप आईओसी में सफर कर रहे हैं, आपको नहीं आती, तो आप मेरी वन शॉट सीरीज देख लेना, You will love it और आपको कभी भी इन चैप्टर्स में दिक्कत नहीं आएगी। चलिए फिजिकल Chemistry में अगर हम लोग एनालाइज करने चलें तो आप देख सकते हैं हमारा जो चैप्टर है, अब यहाँ पे अलग-अलग चैप्टर्स हैं, बट आप देखो स्ट्रक्चर ऑफ एटम बहुत पूछा जाता है, उनतीस अट्ठाईस पिछले दो साल में इसमें बहुत क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो यहाँ पर क्योंकि ये आसान चैप्टर है और आसान होने के साथ साथ आप इसे फिजिकल और फिजिक्स दोनों के अंदर पढ़ते हो, तो एटॉमिक स्ट्रक्चर एक ऐसा इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो आसान भी है और उससे क्वेश्चन आएगा ही आएगा। यहाँ पर आपको मेजरली बोर्स मॉडल और श्रोडिंगर इक्वेशन, ये दो चीजों के ऊपर सबसे ज्यादा फोकस करना होता है, और थोड़ा बहुत फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जिसको आप डिटेल में फिजिक्स में पहले ही पढ़ चुके होते हैं। चलिए अगला चैप्टर मैं लेकर चलूंगा आप लोगों के लिए लिक्विड सॉल्यूशंस, जिससे हर साल क्वेश्चंस आते ही आते हैं, बहुत ज्यादा नहीं लेकिन क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो दूसरा जो मेरा इंपॉर्टेंट चैप्टर मैं यहां पर लेकर चलूंगा वो है लिक्विड सॉल्यूशन। मैं इंपॉर्टेंट क्यों ले रहा हूं, क्योंकि ये चैप्टर आसान है, आपको इसके अंदर ज्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता है और बहुत ही आसानी से आप इसके क्वेश्चंस के अंदर स्कोर कर सकते हो। सिर्फ PYQ भी प्रैक्टिस कर लिए तो आप इसके 95% क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तीसरा जो सबसे मेजर चैप्टर मैं फिजिकल Chemistry का रखूंगा वो है मोल कंसेप्ट। ऐसा कोई साल नहीं कि मोल कंसेप्ट से क्वेश्चन नहीं आता हो। और अभी क्या हो रहा है, जो ट्रेंड चल रहा है JEE Main का, ऑर्गेनिक के साथ मोल कंसेप्ट के क्वेश्चंस को ये मिक्स कर रहा है। तो तीसरा पहला बेसिक चैप्टर है मोल कंसेप्ट, इसके भी मैंने वन शॉट क्लास ली थी, आप उसको देख सकते हो अगर आप मोल कंसेप्ट में आपको प्रॉब्लम आती है या आपका प्रॉपर रिवीजन नहीं हुआ है तो। फिर से चलते हैं अपनी टेबल के ऊपर। अगला जो हम चैप्टर यहां पर उठाएंगे, आप देख सकते हैं अभी नंबर यहां पर कम हो गया है, ठीक है। ये सरफेस Chemistry तो आपका जा चुका है तो उसको आपको काउंट करने की जरूरत नहीं है, सॉलिड स्टेट आपका हट चुका है। रेडॉक्स से कभी-कभी क्वेश्चन आते हैं तो रेडॉक्स को मैं रखूंगा, but as such high important वाले टॉपिक के अंदर नहीं रखूंगा। अगला चैप्टर हम उठाएंगे थर्मोडायनेमिक्स, क्योंकि ये डिफिकल्ट होता है लेकिन लोगों के लिए, है ना, यहाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। और उसके बाद अपना जो चैप्टर है वो क्या है, केमिकल काइनेटिक्स एंड इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। तो आइए अरेंज करते हैं। थर्ड जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है वो है आपका इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। लेकिन मैं आपको बता दूं, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री ठीक से आने के लिए आपको दो चैप्टर आने चाहिए, वो है रेडॉक्स प्लस थर्मोडायनेमिक्स। तो अगर आप इनमें स्ट्रगल कर रहे हैं तो आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री को बाद में रख सकते हैं, लेकिन मैं इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में रखूं तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। और फिर उसके बाद जो अगला अपना चैप्टर है वो है केमिकल काइनेटिक्स। ये चैप्टर आपको जरूर कवर करना चाहिए। सबसे पहले आसान आसान चैप्टर्स जिनको आप कवर कर सकते हो। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री आसान है, पता नहीं क्यों लोगों को समझ में नहीं आती है। इसके बाद मैं अगला नंबर रखूंगा तो मैं थर्मोडायनेमिक्स का रखूंगा, लेकिन ऑब्वियसली इलेक्ट्रो आने के लिए आपको थर्मोडायनेमिक्स आनी चाहिए। और उसके बाद जो अपने ऑर्डर में जाएगा वो आएगा रेडॉक्स।
तो ये आपके कुछ कॉमन इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं फिजिकल Chemistry में से जिनको आपको गलती से भी स्किप नहीं करना चाहिए। लेकिन हाँ, अगर आप यहाँ स्ट्रगल कर रहे हो इन तीन चैप्टर्स के अंदर तो उसका इलाज मैं आपको बता चुका हूँ। मेरी वन शॉट सीरीज फॉलो करो फाइनल थर्टी के नाम से। आपका सिर्फ Chemistry नहीं, आप फिजिक्स भी, मैथ्स भी, जहाँ भी आप स्ट्रगल कर रहे हो वहाँ पर आप आसानी से इन चैप्टर्स के अंदर भी स्कोर करना सीख सकते हो। फिर चलते हैं ऑर्गेनिक Chemistry. तो ऑर्गेनिक Chemistry में सबसे इंपॉर्टेंट पहला जो बनता है वो जीओसी ही होता है, जैसा कि हमारी टेबल भी हमें बता रही है, चालीस, तियालीस, बयालीस, जीओसी से क्वेश्चन आते ही आते हैं। अगला आप चलोगे देखो अमाइंस, ठीक है, twenty two, twenty four, twenty five, hydrocarbons twenty eight, twenty two, twenty two, ठीक है। तो नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड भी इंपॉर्टेंट होते हैं। और फिर आप यहाँ पर आएँगे देखिए halo alkanes and halo arenes, aldehyde ketones हो गया। तो ये प्रायोरिटी ऑर्डर यहाँ पर भी अपना सेट कर लेते हैं। सबसे पहले जीओसी हो गया, दूसरा मैं आपसे कहूँगा हाइड्रोकार्बन्स, जहाँ पर आप अलग-अलग टाइप ऑफ रिएक्शंस पढ़ते हो। फिर आपके पास आएगी अमाइंस, ये अमाइंस से बेटर हम इसको लिख सकते हैं नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स, जिनके अंदर सब कुछ आ गया है, ठीक है। चौथा आपके पास यहाँ पर क्या आ गया, halo alkanes and halo arenes. फिर आप लोग मूव कर सकते हो एल्डिहाइड, ईथर एंड फिनॉल। अब देखो ऐसे तो बाकी चैप्टर से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट इन चैप्टर्स में मेजरली क्या होता है, सब कुछ कवर हो चुका होता है, ठीक है। अल्कोहल, फिनॉल, ईथर्स हो गया, हाइड्रोकार्बन से ज्यादा क्वेश्चंस थे। फिर आप इधर आगे बढ़े, ठीक है, तो बायोमोलिक्यूल्स देखो आप उतना ही इंपॉर्टेंट है, बाईस, बीस, तेईस। और कार्बोक्सिलिक एसिड डेरिवेटिव्स डिफिकल्ट तो नहीं है चैप्टर, बट इसे कम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो अगर आपके ठीक नहीं है तो आप उसको स्किप करके काम चला सकते हो। पीओसी इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक Chemistry, तो वहाँ आप जरूर ध्यान दें, उनसे क्वेश्चन अब बार-बार आ रहे हैं। यहाँ पर भी सॉल्ट से बार-बार क्वेश्चन आते हैं, तो इसमें मैं सॉल्ट को तो हाई प्रायोरिटी पर रखूँगा, सॉल्ट आप जरूर पढ़ें क्योंकि बहुत हल्का क्वेश्चन आएगा, और क्योंकि एनसीईआरटी में प्रैक्टिकल पार्ट पर भी फोकस कर रहे हैं तो सॉल्ट एनालिसिस को भी आपको करना ही करना है। यहाँ पर आपके पास जो अगला इंपॉर्टेंट चैप्टर होगा वो होगा biomolecules and POC, that is practical organic chemistry. तो आप गिन लें एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, मतलब ये नॉन एसेंशियल में ये एसेंशियल हैं, तो बारह को यहाँ हो गए और थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सोलह चैप्टर अगर आप ढंग से कर लो तो आप आराम से Chemistry के अंदर ऑलमोस्ट, क्योंकि देखो पाँच क्वेश्चंस तो आपके पास ऑप्शन आएँगे आएँगे, तो उन चैप्टर से आप स्किप कर सकते हो, तो आप आराम से नाइंटी परसेंट से या उससे भी ज्यादा मार्क्स स्कोर कर सकते हो। तो ये लिस्ट है उन चैप्टर्स की जो आपको किसी भी हालत में स्किप नहीं करने हैं, इन चैप्टर्स को आपको कवर करना ही करना है। अगर आप वाकई में JEE main के फर्स्ट अटेम्प्ट के अंदर नाइंटी नाइन प्लस परसेंटाइल चाहते हैं तो Chemistry के ये क्वेश्चंस आपको गलती से भी स्किप नहीं करना है। इनमें से किसी भी चैप्टर में अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो हमारी यूट्यूब पर फ्री सीरीज चल रही है फाइनल थर्टी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है, आप इस सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। सीरीज में हम लोग पूरा चैप्टर पढ़ा रहे हैं बेसिक से, प्लस उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करवा रहे हैं, मतलब पूरी प्रैक्टिस आपको कर रहे हैं और उसके बाद हम आपको प्रैक्टिस मटेरियल भी दे रहे हैं। तो ये है आपके पास एक इंपॉर्टेंट लिस्ट ऑफ चैप्टर्स, इनको जरूर फॉलो करें। आई कैन गारंटी अगर आपने इन चैप्टर्स को ठीक से कर लिया तो you can score easily 99 percentile in chemistry, मतलब आराम से आप लेकर आ सकते हो सिर्फ और सिर्फ इन चैप्टर्स के बेसिस पर।